Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत है आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का। तो कर रहे हैं स्टार्ट अभ्यास प्रश्न पत्र क्रमांक नंबर दो, सेट बी, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा जारी किया हुआ विषय गणित कक्षा बारह। अस्सी मार्क्स का पूर्णांक रखेगा, बाकी ट्वेंटी मार्क्स आपको इंटरनल दिए जाएँगे। समय रहेगा तीन घंटा। प्रश्न पत्र के निर्देशों को पढ़ करके स्टार्ट करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प चुन करके लिखिए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ये वन टू थ्री है और ऐसे संबंध जिसमें अवयव वन टू और वन थ्री हो और जो सतुल्य हो तथा सम्मित हो परंतु संक्रामक नहीं है, ऐसे संबंधों की आपको संख्या बताना। देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन इसको आप ऐसे तो नहीं लगा सकते कि बिना सॉल्व किए ही आपका मन काम कर जाए और लगा दें, थोड़ा सा इसको कहीं ना कहीं सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखते हैं किस प्रकार से इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए क्या कहा जा रहा है आपको। आपको कहा जा रहा है कि ऐसे संबंध बनाने हैं जिनमें अवयव वन टू और वन थ्री हो और सतुल्य हो, सम्मित हो। तो बताना है संक्रामक नहीं हो कितने संबंध होंगे। तो सतुल्य है मतलब वन वन तो होगा, टू टू भी होगा और थ्री थ्री भी होगा, ठीक है ना। सतुल्य है, सम्मित है परंतु संक्रामक नहीं है। अब देखिए वन टू को रखना है और साथ ही में सम्मित भी बोल दिया है तो टू कॉमा वन भी होगा, ठीक है। और वन थ्री भी है तो थ्री कॉमा वन भी होगा। अब देखते हैं क्या ये संक्रामक है कि नहीं है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे थ्री वन है और वन टू है, इसका मतलब three two belongs to R होना चाहिए, बट यहाँ पे थ्री टू कहीं बैठा नहीं है। तो पहली चीज़ चॉइस तो यही बन गई कि ये संक्रामक नहीं है, बिल्कुल सही, पहली चॉइस तो ये बन गई। दूसरा लेते हैं, बी सेट लेते हैं अपन, इन सबको बैठा लेते हैं और थ्री टू को भी ले लेते हैं, है ना, थ्री टू को भी ले लेते हैं। तो भाई one one two two three three one two two one one three three one. और अगर हम थ्री टू को लेते हैं तो क्योंकि सम्मित सिद्ध करना है तो हमें टू थ्री को भी लेना पड़ेगा, और जो ही हमने टू थ्री लिया तो टोटल नाइन एलिमेंट हो जाएँगे, one two three four five six seven eight nine, और पूरे नाइन एलिमेंट होगा। इसका मतलब एक कैसा हो जाएगा, यूनिवर्सल सेट हो जाएगा, सार्वभौमिक रिलेशन हो जाएगा, सेट नहीं रिलेशन, संबंध। तो ये यूनिवर्सल रिलेशन यानी कि सार्वभौमिक रिलेशन हो जाएगा। और आप जानते हो कि वो तो हमेशा ही सम्मित भी होता है, सतुल्य भी होता है और संक्रमक भी होता है। मतलब कि वो कैसा संबंध होता है, क्या बोलते हैं, जो तुल्यता संबंध है, कैसा हो जाएगा, तुल्यता। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ओनली वन, केवल यही सेट पॉसिबल है, इसके अलावा कोई भी सेट पॉसिबल नहीं है, केवल एक ही होगा, है ना, किंतु संक्रामक ना हो, केवल एक ही होगा। डन, क्लियर है।
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्यों पिछला क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ क्या मुकुल?
यस सर
पिछला क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ क्या?
हो गया सर।
चलो यस बोला करो। यदि x में संबंध r जो तो सतुल्य समित और संक्रमक है, वह संबंध क्या कहलाता है भाई? तुल्यता संबंध, घटिया question. Sine inverse x equal to y, तब y का मान बताइए। Sine inverse one upon x equal to y है, तब आपको y का मान बताना है कि y का मान कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, बताइए। देखिए ये जो क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें थोड़ा सा मेरे को ऐसा कहीं लग रहा है कि पूरी कंडीशंस यहाँ पे नहीं दी गई हैं, पूरी कंडीशन यहाँ पे नहीं दी गई है। अब यदि अगर ये कंडीशन यहाँ पे लिख दी जाए कि x is not equal to zero, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अगर यहाँ पे ये कंडीशन लिख दी जाए कि x is not equal to zero, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है ना। और अगर यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं दी गई है x के संबंध में, तो इसका आंसर फिर जो y है, y आपकी वैल्यू जीरो नहीं ले सकता है, y जो है आपकी वैल्यू जीरो नहीं ले सकता है। तो फिर आपका आंसर जो होना चाहिए, फिर आपका आंसर जो है सी होना चाहिए। क्यों? थोड़ा सा इस पर यदि चर्चा की जाए तो ये बात कही जा सकती है जो मैं आपके सामने लिखने जा रहा हूं। देखिए देखिए आपके पास अगर साइन इनवर्स एक्स देखा जाए, sine inverse one by x है, तो sine inverse one by x जो हुआ करता है वो होता है cosec inverse x, cosec inverse x, ठीक है ना। और cosec inverse x equal to यदि y है तो आपको पता है कि कोसेक इनवर्स एक्स में कोसेक क्या क्या वैल्यू ले सकता है। तो कोसेक जो वैल्यू लेता है वो सारी वैल्यू लेता है minus infinity to plus infinity. तो मतलब कोसेक के अंदर एक्स में क्या क्या जा सकता है, तो कोसेक के अंदर जो वैल्यू जाती है उनके रिस्पॉन्ड में जो वैल्यू y की आती है, जो वैल्यू y की आती है वो कितनी आती है, वो वैल्यू आया करती है माइनस पाई बाई टू से लेके plus pi by two, exclusive zero, zero को हटा करके, ठीक है ना। क्योंकि कॉसेक जो है, क्यों cosec zero, cosec zero equal to कितना होता है, infinite. Cosec zero equal to infinite होता है, मतलब जीरो पर वैल्यू क्या देता है वो इन्फानाइट होता है। तो देखा जाए तो cosec inverse infinite equal to कितना मिलेगा आपको, जीरो मिलेगा। और इन्फानाइट कोई रियल नंबर आपके पास नहीं दे रहा है ना, तो इसलिए जीरो मिल पाना कभी पॉसिबल नहीं है। तो कॉसेक के आउटपुट में कभी भी जीरो नहीं आ सकता है, कॉसेक के आउटपुट में कभी भी जीरो नहीं आ सकता। तो इसका आंसर जहाँ तक जो है दी गई सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये होगा। अब यदि आप इसको साइन के टर्म में देख रहे हैं तो देखिए साइन के टर्म में answer minus pi by two plus pi by two कब होगा, वो एक अलग कहानी है, तो उसको अलग से समझाता हूं मैं। Sine inverse one upon x equal to अगर आपको y दिया है, अगर दिया होता कि x is not equal to zero तो फिर देखो क्या होता। Since x is not equal to zero, x zero के इक्वल नहीं है, x जो है जीरो के इक्वल नहीं है, तो वन अपॉन एक्स जो है should be defined minus one से लेकर के, मतलब वन अपॉन एक्स जो है वो माइनस वन से लेकर के प्लस वन में डिफाइन होगा। वन अपॉन एक्स जो है माइनस वन से लेकर के प्लस वन में डिफाइन होना चाहिए। और अगर आप देखो ये तब डिफाइन होगा जब x की वैल्यू ज़ीरो नहीं है, क्योंकि अगर आप x की वैल्यू ज़ीरो डाल देते हो तो ये कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा, जो कि प्रॉब्लम कर देगा, ठीक है ना। X की वैल्यू ज़ीरो यहाँ पे नहीं होना चाहिए, x की वैल्यू कुछ भी हो, x की वैल्यू ज़ीरो यहाँ पे नहीं होना चाहिए, और वन अपॉन एक्स जो होगा माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में आना चाहिए। तो मेरी समझ में इस क्वेश्चन की जो प्रॉपर आपको जो डोमेन वगैरह होनी चाहिए, x के बारे में कोई आपको जानकारी नहीं दी गई है, तो y के टर्म में इसका आंसर जो है ये नहीं होगा, क्योंकि आपने बुक में भी देख लीजिए जो कॉसेक इनवर्स x का जो आपको रेंज मिला है, कॉसेक इनवर्स का रेंज कितना मिला है मुकुल बोलो, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two inclusive zero, यही मिला है ना, एक्सक्लूसिव जीरो।
Yes sir.
हाँ, तो ये इसका जो होता है y हुआ करता है, तो जीरो तो कभी ये खा नहीं सकता है, ठीक है ना, तो इसलिए इसकी वैल्यू जीरो कभी हो नहीं पाएगी। तो यहाँ पर इसका आंसर मैं सजेस्ट करूँगा कि आप सी लगा करके आइए, बट आंसर शीट जो है उसमें आंसर शीट में इसका आंसर जो है बी दिया हुआ है। आंसर शीट जो आई है बोर्ड की उसमें इसका आंसर देख लीजिए, आपको बी दिया हुआ है। तो मुझे थोड़ा सा डाउटफुल सिचुएशन लग रही है यहाँ पे कि थर्ड का आंसर बी कैसे होगा, ये थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे। चलिए और इस पर थोड़ा सा रिसर्च करेंगे और आपको इसका सही क्लैरिफिकेशन आने वाले वीडियोस में मैं लेकर के आऊँगा। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। भाई वर्ग आव्यूह की बात की जा रही है कि वर्ग आव्यूह कोई कब होता है, तो वर्ग आव्यूह बहुत ही सिंपल है, अगर रो और कॉलम इक्वल होते हैं तो उसको वर्ग आव्यूह कहते हैं, मतलब m equal to N.
अगर एम और एन इक्वल है तो ये क्या हो जाएगा? वर्गावयव हो जाएगा। चलिए अगला है क्वेश्चन। ए वर्गावयव है और एक सममित आव्यूह है। भाई बहुत सिंपल सिचुएशन है। ए सममित आव्यूह मतलब ए का ट्रांसपोज जो होता है वो ए के बराबर होगा। अगर किसी मैट्रिक्स का परिवर्त जो होता है बराबर होता है तो उसको हम बोलते हैं उसको सममित आव्यूह, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है फाइव की पावर एक्स का, तो आप लोग सब लोग जानते हैं कि d by d x of a की पावर एक्स का अवकलन होता है ए की पावर एक्स लॉग ए, है ना। तो इस तरीके से ए की पावर एक्स लॉग ए इसका अवकलन हुआ करता है जी। तो ए की पावर एक्स लॉग ए इसका अवकलन हुआ करता है। तो इस तरीके से फाइव की पावर एक्स का कितना हो जाएगा? फाइव की पावर एक्स का हो जाएगा फाइव की power x log five. Okay, अच्छा बेस भी पूछ रहा है तो बेस ई होता है, तो आंसर इसका कितना होगा? ए ऑप्शन होगा। चलिए फिल इन द ब्लैंक्स. चलिए क्वेश्चन है साइन एक्स क्यूब का अवकलन गुणांक। तो मैंने जो आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाई है डंडा मेथड, वो लगाइए। तो सबसे पहला डंडा साइन पे चलेगा, तो साइन का हो जाएगा कॉस एक्स क्यूब, फिर डंडा एक्स क्यूब पे चलाइए तो कितना आएगा? थ्री एक्स स्क्वायर। ये हो गया answer. D by d x equal to sine x का हल सिंपल है, किसका डिफरेंशिएशन साइन एक्स होता है? तो माइनस कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन साइन एक्स होगा, तो आंसर कितना हो जाएगा? Minus of cos x plus c. और बाकी वैसे करना चाहोगे तो आप उससे कर लो, चर प्रतिस्थापन विधि वेरिएबल सेपरेबल से, तो उससे भी हल कर सकते हो। देख लो कैसे हल करेंगे। तो d by d x equal to sine x है, तो d y is equal to हो गया कितना? Sine x d x. Integrate कर दो, d y is equal to integration of sine x d x. तो यहाँ से y is equal to sine x का अवकलन कित, समाकलन कितना होता है? Minus of cos x plus c. तो मैंने तो डायरेक्टली एक्सपीरियंस के बेसिस पे लिख दिया था, ये देख लीजिए इसका पूरा method minus of cos x plus c. Done. बोलो समझ में आ गया बच्चों? चलिए अगला, अवकल समीकरण इतने की कोटि क्या है? भाई कोटि अधिकतम कितने बार आपने डिफरेंशिएट किया है? दो बार, तो यहाँ पर कोटि आ जाएगी इसकी दो। I cross J cross K cap, I cross K cap और K I cross J cap, competitive वाला क्वेश्चन सी यू ई टी लेवल का क्या कह रहा है? तो थोड़ा ध्यान दो, जे क्रॉस के कितना होता है? आई, तो ये कितना हो जाएगा? I dot I. फिर I dot के कितना होता है? आई को के की तरफ घुमाओगे तो आई को जे की तरफ घुमाते तो के आता, और अगर आप आई को के की तरफ घुमाओगे तो माइनस जे आएगा, मतलब प्लस का जे डॉट माइनस जे, और फिर प्लस के कैप, और आई को जे की तरफ घुमाओगे तो कितना आएगा? के कैप आएगा। तो I dot I cap कितना हो गया? One, J dot J cap minus का कितना हो गया? माइनस वन, और प्लस का वन, वन से माइनस वन कैंसिल, आंसर आएगा इसका टोटल वन। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? वन होगा, है ना।
अगला question, cos of sec inverse x plus cosec inverse x, तो आप जानते हैं sec inverse x plus cosec inverse x कितना होता है, pi by two. Okay, sec inverse x plus cosec inverse x equal to कितना हुआ करता है, पाई बाई टू। ये देखिए इसकी डोमेन लिखी हुई है कि सेक की जो वैल्यू होती है वो mod of greater than minus one, मतलब ये डोमेन लिखी हुई है कि सेक की और कॉसेक की वैल्यू माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में लाई नहीं किया करती है। यस, तो इसका मान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाई बाई टू, और कॉस पाई बाई टू कितना होता है, जीरो, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा cos pi by two equal to zero. अगला क्वेश्चन, ए और बी परस्पर अपवर्जी घटना है। भाई ये एग्जाम में आपके आ रहा है, तीसरी बार चौथी बार आ चुका, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में रखा हुआ है। परस्पर अपवर्जी घटनाएँ आपके एग्जाम में रखी हुई है। तो अगर परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं तो क्या फार्मूला होता है कि probability of A intersection B, तो ए और बी साथ साथ में होते ही नहीं है, तो इसका वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो पी ए यूनियन बी कितना हो जाएगा, आपके पास में आंसर आ जाएगा P A plus P B. चलिए, दिए हुए वृत्त में खींचे गए सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, अधिकतम होता है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, अधिकतम होता है। काफी क्वेश्चन samplepaper 1 के भी रिपीट हो रहे हैं। हाँ, यहां तक क्लियर है बच्चों? उठ जाओ मेरे राजकुमारों।
Yes sir. Yes.
हाँ, बड़ा बढ़िया नींद आ रही तुम लोग को यार परीक्षा के टाइम में, बिल्कुल बिना नशा के नशा चढ़ा हुआ ऐसा लग रहा। क्यों मुकुल भाई?
No sir.
हाँ चलो देखो क्वेश्चन, देखो भाई इसका समाकलन क्या होगा। देखो नीचे दुकान ऊपर पकवान, आंसर होता है लॉग टी, बिना कुछ करे आंसर ये हो गया। डी डी एक्स है अपॉन में sine square x cos square x है, इसका आपको समाकलन बताना है, करना पड़ेगा, हल करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए करते हैं। देखिए ऊपर कुछ नहीं है मतलब वन है और यहाँ पे डी एक्स है, इधर पे है sine square x plus sine square x into cos square x है, तो क्या हो जाएगा, ये वन की जगह आप लिख दो कितना, sine square x plus cos square x, और दोनों में इसको ब्रेक कर दो, sine square x cos square x, sine square x cos square x. तो साइन से साइन कैंसिल, ये कितना हो गया one upon cos square x बोले तो सेक स्क्वायर एक्स, और ये कॉस से कॉस कैंसिल, तो one upon x equal to कितना हो जाएगा, कोसेक स्क्वायर एक्स। अब सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, टेन एक्स, और कॉसेक स्क्वायर एक्स का कितना होता है, माइनस का कॉट एक्स। चलो तो आंसर कितना आया, tan x minus cot x. Check करते हैं, tan x minus cot x है क्या, एक मिनट भाई, है बिल्कुल है। ये यहाँ पे बेटा एक्स होना था, बेचारे ने टी लिख दिया, इसको एक्स कर लो, तो करेक्ट आंसर इसका सेकंड का कितना हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में देखो जहाँ पे माइनस आ रहा था वहाँ पे प्लस आ जाएगा, सेम टू सेम है बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे माइनस है ना, हाँ तो ये प्लस हो जाएगा, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट यहाँ पे प्लस की थी तो माइनस दे दिया था, तो यहाँ तो इसने खुद माइनस दे के बैठा हुआ है तो प्लस हो जाएगा। बोलो समझ में आया कि पूरा कराऊं?
आ गया सर।
चलो अगला क्वेश्चन, यदि ये वाला देखा जाए तो देखते ही आंसर कितना होता है बोलो, पाई बाई फोर, प्रॉपर्टी लग गई, यस और नो?
सर।
हाँ अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद ये वाला, e की power x one by x, नीचे दुकान ऊपर पकवान, मतलब नीचे t है ऊपर dt बन गया और कॉस स्क्वायर टी, क्या हाल होंगे देखो क्वेश्चन के, ऊपर बन गया dt, नीचे बन गया cos square t, cos square t पलटी मार के बन गया कितना, sec square t d t, और सेक स्क्वायर टी का इंटीग्रेशन टेन टी, टी की वैल्यू रिप्लेस कर दो एक्स ई की पावर एक्स, तो आंसर कितना आ गया टेन एक्स ई की पावर एक्स, तो आंसर ये हो जाएगा। बोलो पूरा कराने की ज़रूरत है कि समझ में आ गया?
आ गया सर।
और लास्ट वाला जो बच गया वो आंसर ही हो गया आपका, क्योंकि सारे इतने ही तो थे ना, हाँ ज़्यादा है ही नहीं, बराबर दिए गए हैं, तो ये हो गया। बोलो डन।
Yes sir.
चलिए तो आज अब समय हो गया काफ़ी, इस पेपर को यहीं पर फिनिश करते हैं और कल आगे इस पेपर को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है ना। आज के।